नमस्कार आप देख रहे हैं पलपल हर्याना विधानसबा के बजट सत्र की छटे दिन की कारवई बुधवार को शुरू हुई मुख्या मंत्री मनोहर लाल ने सदन में पढ़े शोक प्रस्ताव मुख्या मंत्री ने हर्याना विधानसबा के भूद पूरुफ सिदस्य डॉक्टर अशोक कश्यप के 26 फर्विर 2019 को हुए दुखद निधन पर शोक प्रकट किया मुख्या मंत्री ने हर्याना के राज्य कवी उदेभानुहंस के निधन पर भी गहरा शोक व्यक्त किया मुख्या मंत्री ने शोक संतिप्त परिवारों के प्रती अपनी सम्वेदनाई व्यक्त की और दिम्गत आत्माओं की शांती के लिए प्रात्ना की सदन में दो मिनिट का मोन भी रखा गया और इसी के साथ देखिए पलपल की है खास रिपोर्ट सदन के सत्र के दुरान कुछ ख्षती हमारे महनुबाव कुछ हमारे बीच से चले गए तो मैं दो शोक प्रस्ताव रख रहा हूँ ये सदन हर्याणा विधान सभा के भूतपूर सदस्य डॉक्टर शोक कश्चप के 26 फरवरी 2019 को हुए दुखत निधन पर गैराशोक प्रक्ट करता है उनका जन्म 25 जनवरी 1967 को हुआ वे वर्ष 2009 में हर्याणा विधान सभा के सदस्य से चुने गए वे एक निष्ठावान सामाजे कारक्टा थे उनके निधन से राज्य एक योग्य विधाय की सेवाओं से वंचित हो गया है ये सदन दिवंगत के शोक संतप परिवार के सदस्यों के प्रति अपनी हार्दिक समेदना प्रक्ट करता है शोक प्रस्ताव दो ये सदन प्रक्षात हिंदी कवी शिरी उदेवानुहंस के 26 फरवरी 2019 को हुए दुखत निधन पर गहरा शोक प्रक्ट करता है उनका जन्म दो अगस्त 1926 को हुआ वे एक सूप्रसिद हिंदी कवी थे उन्होंने 26 फुस्तकों की रचना की उन्हें वर्ष 1967 में राज्य कवी का दरजा दिया गया उन्हें वर्ष 2006 में सूर प्रुसकार वर्ष 2009 में हर्याणा साहित्य रतन सम्मान तथा वर्ष 2017 में आजीवन साहित्यक सेवा प्रुसकार से अलंग कृत किया गया उनके निदन से देश हिंदी साहिते के एक युग पुरुष की सेवाव से बंचित हो गया है ये सदन जवंगत के शोक संतप परिजुनों के प्रती अपनी हारदिक समवेदना प्रकट करता है मान्य मुख्यमंत्री जी ने अभी जो सोक प्रस्ताव सदन में लेकर आये हैं मैं भी अपनी समवेदना प्रकट करती हूँ मैं इस सदन की भावनाओं को सोक संतप परिवारों के पास पहुंचा दूँगी अब दो मिनट के लिए महुंदारन करें अब पर्शनकाल सुरूफ होता है